पूरी प्रक्रिया में सोशल डिस्टेंसिंग को अनिवारे दूप से सुहिश्चित किया जाए यानि food procurement agencies यदि गाव में जाकर खरीद कर सकती है और MSP वो किसानों को दे रही है तो उनको allow किया जाएगा उनको help किया जाएगा उनको अनमती भी दी जाएगा ये एक महत्पूर निर्ड़े आज माने मुफंधी जी ने लिया है लगभग 30-40% फसल की कटाई अब करीब करें जो खिशी भाग में कल मुझे बताया है वो पूरी हो गई है और खिशी भाग जोर शोर से लगा है कि फील्ड में जिलादीकारियों के मार्देम से विकास से दिकत ना हो बंडी के क्रे की कारवाई भी सुनिश्चित की जा रही है और उसके साथ-साथ यदि गाओं में खेट पर भी किसान का खरीद अगर होनी है तो एजन्सी जैदी खरीदती है तो उनको भी अन्मती दी जाए एक महत्पूर निर्ड़े और मानी मुखनत्री जी न प्रमुख सचिव माधिमिक शिक्षा, प्रमुख सचिव टेक्निकल एजुकेशन, प्रमुख सचिव वोकेशनल एजुकेशन और इसके साथ-साथ-मेडिकल एजुकेशन के भी प्रमुख सचिव को ये निर्देश दिया है कि जहां तक संभव हो उच्च शिक्षा, उन्लाइन शिक्षा की व्यवस्ता को व्यवस्तित और ब्रिहाज रूप से आगे बढ़ाये जाए जिससे जो बच्चे हैं जो स्टूडेंट्स हैं उनके शिक्षा पर कोई प्रभाव ना पड़े उन्होंने जो निर्देश दिया है उस करम में मुझे जो बताया है उधारन क इसे रूप में प्रभुप सचिव उच्षिछा ज्वारा की CSJM University कानपूर है और उसने अब तक कोस कंटेंट 225 कोर्से का शुरू कर दिया है और webinar यानि web training के बार दिया हैं से दो कोर्से के चलाए हैं और online material लगभग 4000 students को online material उपलब कराया है इसमें जो university के teachers हैं वो email के बा WhatsApp के मार्जयम से, Zoom App के मार्जयम से, Microsoft Meet के मार्जयम से, Google Classes के मार्जयम से, online links जो UGC या MHRD ने प्रवाइड किया हैं उनके मार्जयम से और NPTL की मार्जयम से जो है ये उन्होंने जो है व्यवस्ता की है और e-time table पहली बार e-learning के लिए e-time table भी students का बढ़ाए जो university ने upload कर द चंडशेगर university जो ये है इसने जो कारे किया है इसी प्रकार सभी universities को निर्देशित कर दिया गया है सभी universities में online शिक्षा की कारवाई सुमिश्चित कर ली गई है और इस काम को take up किया गया है जैसा मैंने अभी बताया मानिव उप्वादी जी ने प्रहुश्चित शिक्षा को ये अवगत कराया है कि online व्यवस्ता में लगभग लगभग सभी विश्वत्यालों ने काम शुरू कर दिया है अनेज विश्व पर e-content तयार करके उनको निरंतर upload किया जा रहा है और इसके लिए अभ्यापकों को प्रशिक्षित करने के लिए जैसा मैंने अभी बताया वेबिनार भी किया गया है और इस प्रकार lockdown की अविधी में विशेश ध्यान दिया जा रहा है कि कहीं भी उच शिक्षा के विद्यार्थियों को कोई रुपसान नहों और घर पर ही उनके सेमेस्टर की अव्षेश पढ़ाई भी पूरी की जा सकें विध्यार्थियों के परिक्षा और शिक्षा संबंदी जो उनको एक प्रेशर बनता है वो भी ये ऑनलाइन व्यवस्ता से दूर की जा सकती है और ऑनलाइन व्यवस्ता में स्टूडेंस की काउंसिलिंग भी की ज संदर में एक फाइर एजुडेशन और वौकेशनल एजुडेशन और टेकनिकल एजुडेशन और मेडिकल एजुडेशन में अलग-अलग जैनती के रूप में मनाये जाता है तो ऐसे में जो निर्देश ये भी है शासन के और इसकी भी समिशा की गई है और काफी सहयोग धर्म गूरों का और सभी लोगों का मिला है और अमेटकर जैनती पर भी बहुत सारे लोगों का पॉजिटिव फीडबाइक मिला है यह सुझाओ भी सरकार का और यह प्रसाओ की सरकार का है और इसमें भी बहुत अधिक घ्याम देने की आफशकता है कि कहीं भी लोग इकटा में हो तो इसका भी एक निर्देश सभी जनपदों में जाए, लोगों का जनसरयोग लिया जाए, जो अब 14 तारीक को विशेश रूप से जो अलग-अलग कारक्यम, धार्मिक कारक्यम भी होते हैं, वो भी लोग घर में मलाएं, तो उसका भी निर्देश सबको गया हुआ है इसके साथ साथ एक निर्देश मीटिंग में मानि मुफंती जी ने और दिया है, कि जो भी सरकारी रिकारी हैं, करणचारी हैं, छात्र हैं, अभिभावक हैं, चिक्षक हैं, आरो के सेतु आप का अधिक साथिक उप्योग करें आरो के सेतु आप में काफी मातरा में लोग उससे जुड़ रहे हैं, और आरो के सेतु आप ऐसा है, जो संक्रमर्ण से बचने और स्वेम को बचाने के लिए एक आप है, जिससे बहुत अधिक लोगों को आगे चलकर जो है, जूरी बनाए जाने के संदर में, सोशल डिस्ट सेंसिंग इंशोर करने में भी लाब मिलेगा, काला बजारी जवाखोरी मुनाफ़ा कारी के लिए भी विशेश रूप से निर्देश किये गए हैं, और काफी मातरा में ग्लावीर चेतर में दुकानदारों के वरुद कारवाई भी की गई, पानी मुखपंत्री जी ने ये निर्देश सभी जिला में स्टेटों को और सप्लाई डिपार्टमेंट को और आपूर्ती भाग को दिया है, कि जहां भी कारवाई किसी दुकान के वरुद करें, तो वैकल्पिक वैस्था अगल बगल से जो भी वैकल्पिक वैस्था, ट्रंक वो भी वैस्था हो जाए, इस पर कारवाई स्विच्चित करने की आशक्ता है, ये गन्दा विभाग के मार्जन से आपको मालूम है कि विशेश रूप से सैनिटाइजर की आपूर्ती अब 70 कंपनियों दौरा किया जा रहा है, प्रमुक सेचिव गन्दा ने ये भी बताया है कि सैनिटाइजर की काफी मा मात्रा लगबग 1,50,000,000 लीटर सैनिटाइजर प्रतिदेन उत्पादन अब हो रहा है और अब तक लगबग 11,000,000 लीटर सैनिटाइजर प्रदेश में उत्पादित होकर वो लोगों में बाटा गया है, और इसी के मार्जन से 6,70,000 मार्केट से बिग भी गया है, वर्तमान में लगब 9,75,000 लीटर सैनिटाइजर मार्केट में उत्लंग है, तो जो हमारे चीनी मिल और डिस्टिलरीज हैं, उन्होंने अलकॉल जो उत्लंग था, वो सैनिटाइजर में जहां उत्लंग कराया, तो बहुत अधित मात्रा में जो है, इसका भी काम होगा है, मार्भी जो अपनी नगर निकाये हैं या गाओं हैं, वहाँ स्प्रे की व्याफता समिश्चित करें, तो इसे वो चीनी मिल जो है, अपना सयोग दे सकती हैं, ये कारे का निर्देश भी कल मुखमर्दी जी ने दिया है, और ये काम भी जो है, चीनी भाग में और वारी चीनी मिलों करना शुरू कर दिया है, इसमें भी व्याफत ग्रूप से सफलता नहीं गई है, ग्रह बात के मातिम से हम आपको बताना चाहेंगे, कि अब तक 15,378 FIR दर्ज करके, 48,503 लोगों को जो है, उनकी विरुद कारवाई की गई है, ये जरूर हम बताना चाहेंगे, कि जो लोगो को जिनके खिलाब कारवाई हम कर रहे हैं, उनको हम मुचलके पर छोड़ भी रहे हैं, क्योंकि अनावश्य किसी को हम जेल नहीं भेजना है, लेकिन कारवाई जरूर कर दे रहे हैं, अब तक जो है, जो लोग गिरफतार किये गए, उनको मुचलके पर छोड़ा भी गया है, अब तक कुल मिलाकर जो है इकिस सो च्वालिस माहनों को सीज किया गया है और च्छे करोड इकतिस लाट रुपया जो है चेकिंग से शमन शोट से जो है धंगाशी जमा की गई है ताला बाजारी और जमा खोरी में 484 जो है लोगों के खिलाफ 385 एफाई आर अब तक दर्च कर दी गई है 484 लोगों के खिलाफ 385 एफाई आर दर्च की रहे तीन सो पचासी एफाई आर और शार सो चौरासी लोगों के खिलाफ करवाई कर दी गई है फेक न्यूज के हमें अब काफी संख्या में मामले 201 आये हैं हम साइबर सेल से उनको जांच कराने की लिए लिए लिदेश हमने दिया है अब तक जो 12 अपरेल के जो सूतना मिली हैं हमको कल 46 मामले कल ही कल में आये हैं जिसमें फेस्बुक के दोर टिक टॉक के टीम और ट्विटर के 41 मामले आये हैं होट्सपोट के बारे में हम बताना चाहेंगे चुकि मीडिया में भी काफी डीटेल में यह आया है और आपको मालू है कि यूपी का होट्सपोट मॉडल पानी मुपंत्री जी का होट्सपोट मॉडल है यह अनुकारणी है आपके मीडिया में भी इसका पॉजिटिव रपोर्टिंग हुई है तो मैं बताना चाहूँगा कि यह मॉडल और मजबूती से और स्वक्ति से लागू करने के लिए निर्देश दिये गए हैं और यह भी निर्देश दिये गए हैं कि किसी व्यक्ति को कोई कर्चना जी ना हूँ हर घर में व्यवस्था भी समिश्चित हो जाए पंदरा जन्पतों में अब तक 133 होट्सपोट चिन्हित करते हुए 95 ठानों में जो है 157,635 मकान चिन्हित किये गए हैं और कुम इलाके इन में अब 10,61,000 लोग हैं और इन 15 जन्पतों के होट्सपोट में 312 करोना पॉस्टिव केसे आये हैं और जो संदिग व्यक्ति थे उनको 2986 लोगों को फैसलिटी कॉल्टाइमें डाला गया है मकानों की संख्या है 1,57,665 व्यक्तियों की संख्या बढ़कर 10,61,000 हो गई जी अब हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि दुटी चर्ण में जन्पतों में डियंस ने अपने आप जहां जहां उनके केसे निकले उनको होट्सपोट बनाया है और जिलादिकारियों ने जो अपने संख्या पर बनाया है लगबाग 45 जन्पतों में 59 होट्सपोट के अंतरगर 44 स्थाने आ रहे हैं और 1,43,000 मकान हैं और लगबाग 9,1,000 की इन में चिल्हित किया और इन छेत्रों में भी 75 करोना पॉस्टिव के केसे डिटक्ट हुए है यानि 342 और 75 अगर हम जोड़ दें तो लगबाग 80% से अधिक केसे इन होट्सपोट के विलेन है तो जो यूपी मॉडल है जो मानी मुक्वंत्री जी का योगी मॉडल है वो मॉडल यही है कि जहाँ होट्सपोट है जहाँ करोना पॉस्टिव के केसे हैं उनको हर हालत में इंसर्कल करके उनकी अच्छी व्यवस्ता करके घर घर जाकर उनमें एक एक व्यक्ति का अगर कोई सिंप्टोमाटिक है तो उसको तुरंट चिन्हिक करना उसको मेडिकल सुधा देना वहां सफाई की व्यवस्ता सुनेश्चित करना सुरक्षा सुनेश्चित करना डो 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 डिलिवरी सुनेश्चित करना और वहां 14 देज पूरा निकाल देना और पूरे प्रदेश में जो विदेशी तबलीखी थे उनको भी प्रॉपर्ली क्वारंटाइन करके उनका भी जो है मेडिकल वेवसाव की की जा रही है कई FIR जरूर दर्ट करती गई हैं चुकि फॉरमेज एक का उलंगन हुआ है और लगभग 259 लोगों के पासपोर्ट जब किये है जो उत्रप्रदेश का सप्लाई का मॉडल है ये भी पूरे देश का सबसे बड़ा वर्किंग मॉडल है देश में इतनी बड़ी संख्या में इत सुधा आप मांगेंगे वो बिल जाएगी फल सब्जी के अब तक 1380A35 13885 मोबाइल वैंग्स लगाए गया है मोटर चलित और 28830 थेला गाड़ी हाथ चलित लगाई गई है कुल मिलाकर 42,715 लगाई गई है इसके साथ साथ 51,94,000 लीटर दूद उपारिजन हो चुका है कल और 33,22,000 दूद का वितरण किया गया है साथ साथ जो है डोर टूद दूद पहुंचाने वाले अब 19,688 है कुछ मीडिया में इन संख्या पर भी लोगों ने बिंदू उठाये है कि बिंदू प्लस और माइनस दोनों हो सकते कुछ दिन ये बढ़ सकता है कुछ दिन घर सकत कोई जरूरी नहीं कि हर दिन ये बढ़े किराना स्टोर्स में 21,359 किराना स्टोर्स के माज़म से 49,026 यानि 49,026 होम डिलिवरी की साथा भी दी जा रही है ये भी पूरे देश का समसे बड़ा अभ्यान है और मैं समझता हूँ कि इस अभ्यान को आगे चुकी वैवसा बना रखना है और सोशल डिस्टेंसिंग को दूर करने के लिए ये बहुत बड़ा माज़म है इसको जारी रखा जाएगा अब तक जो है लगवज प्रदेश में प्रचले 303 करोड 56 लाग राशन कार्डों में जो कल तक की सूचना आई है 2 करोड 77 लाग राशन कार्डों पर वि माज़म से कल 7,69,000 फूल पैकेट तैयार हुए और जिला प्रचासन के 908 केंद्रों के माज़म से 4,67,000 फूल पैकेट तैयार हुए यानि कुल मिलाके 12,26,000 फूल पैकेट तैयार हुए मैं ये जरूर कहना चाहूँगा फूल पैकेट की वहस्ता में कल DGP सामने और गयवाद से भी निर्देश दिये गए हैं लोग अपने बिना अनमती के कोई फूल पैकेट बाढ़ने ही वहस्ता न करें कुछ जगों पर शिकायत भी आई है कुछ जगों पर लोग विकारी लगाएगे हैं उनका जरूर सहयोग ले अगर कोई सस्ता बाढ़ना चाहती है उनसे आप सुतरं सहयोग लेने के लिए निर्देश दे दिये गए होट स्पोट्स पर जो है खाध्यान का वित्रण भी तेजी से अब हुआ है और होट स्पोट्स पर शुरूआत में थोगा सा दिकत आई थी लेकिन आप 1085 जो है दोस्टर डिलिवरी के मिल्क बूद मिल्क वैं किये गए हैं दोस्टर डिलिवरी के लिए 1805 माहन भी लगाए गया है दोस्टर डिलिवरी के लिए 1447 प्रोजिन स्टोर्स को भी लगाए गया है और काफी मातरा में वहाँ जो र पूरे देश में उत्तर प्रदेश में हुआ है और ये बहुत बड़ा काम हुआ है और इसी आधार पर पूरे देश में अंदे प्रदेशों ने भी इसको लागू किया है तो 30,328 इकाईयों से बाचीत करते उद्योग भाग में और IITC मौदे की कमिटी ने लगभग 406.55 करोड का वेतन भागा है बड़ी उपलबी है और इसको आगे और ले जाना चाहिए ये सहयोग आगे उद्योग का मिलता रहे ये कमिटी भी इसको आगे ले जा रही जो बंद द्योग थे उनको भी चालू किया गया है 5,281 एकाईयों को बंद जो थी चालू की गई है अब तक जो है कुल मिलाके 12,49,000 श्रमिकों को 124,000 रुपय की दर से भी माट दिया गया है और साथ-साथ नगरी शेत्रों के 4,4,000 ग्रामिट शेत्रों के 3,89,000 लोगों को निराश रटे हो को 1000 रुपया दिया गया है अब यह भी आपको बताना चाहेंगे कि जो आटा मिल है और जो फ्लॉर मिल है 905 उनको च dementia क्योक जा गया है और जैसा भी हमने आपको बताया यदि यह आटामिल या फ्लॉर मिल अपना ग्यहों शिरे खिसान से खरीना चाहेंगे तो ऐसी वैस्ता भी अपकर दी जाएगी ये बड़ा परिवर्टन मुखंदी जी का आदेशाज हुआ है कि जहां भी अगर किसान से खेट से गाहों से लेना है तो ऐसी वैस्ता हो लेकिन से लीचे ना हो सकता है तेल मिलों का आपको मालूम है 419 तेल मिल चालू कर दी गए है और लगण 90 परसेंट प्लस से जाधा तेल तिल हम है और दैहन की फसलों का वहार्वेस्टिंग भी हो गया है तो यह काम भी जो है बहुत अच्छा हो गया है राजय शुभाद में अपने आश्रे स्थलो पर 5241 आश्रे स्थलो पर 125,900 लोगों को लगवार रहा है गाजय शुभाद की हेल्प लाइन पर भी अब काफी मात्रा में कॉल्स आ रही है और आश्रे स्थलों के बारे में मुक्वंति जी ने कहा वहाँ एक अच्छी वैस्ता हो वहाँ पर स्वास की अच अच्छी वैस्ता हो जरूत पड़े तो वहां मनरद्यन का TV भी बहुत जाके CSR में TV मिले हैं उनकी भी वैस्ता कर दी रही है तो इसका भी प्रभाव जो है पड़ा है और इसका बहुत अच्छा और पॉस्टिव प्रभाव पड़ा है मैं पुरह इस अफसर पर आज इस प् अनलाइन जो उनकी शिक्षा वैस्ता है उस पर ही और डिटेल होगा हम आपको अपने प्रेस्ट में दे देंगे मैं चाहूँगा कि प्रभुत सचे चिकित्सा अब आपना डीजे उबलब देंगे